मेरे प्यारे देश्वासियों नमस्कार कोरोना वैस्विक महामारी के खिलाप देश व्यापी लोगडाउन को आज नाव दीन हो रहे हैं इस दोरां आप सभी ने जिस प्रकार अनुशाशन और सेवा भाव दोनों का परिशे दिया है वो अभूत पुर्व है शाशन प्रशाशन और जनता जनारदन ने मिलकर इस्थीती को अच्छे ढंग से सम्हालने का भरपूर प्रयास किया है आपने जिस प्रकार 22 मार्च रविवार के दिन कोरोना के खिलाप लड़ाई लड़ने वाले हर किसी का धन्यवाद किया वो भी आज सभी देशों के लिए एक मिसाल बन गया आज कई देश इसको दोहरा रहे हैं जनता करफ्यू हो गंटी बजाने थाली बजाने का कारकम हो इन्होंने इस चुनावति पुन समय में देश को इसकी सामुहिक शक्ति का एसास कराया यह भाव प्रगट हुआ कि देश एक होकर कोरोना के खिलाप लड़ाई लड़ सकता है अब लॉकडाउन के समय में देश की आप सभी की यह सामुहिक ता चरितार्थ होती नजर आ रही है साथियों आज जब देश के करोडों लोग घरों में हैं तब किसी को भी लग सकता है कि वो अकेला क्या करेगा कुछ लोग ये भी सोच रहे होंगे कि इतनी बड़ी लड़ाई को वो अकेले कैसे लड़ पाएंगे ये प्रश्ण भी मन में आते होंगे कि कितने दीन ऐसे और काटने पड़ेंगे साथियों ये लोग डाउन का समय जरूर है हम अपने अपने घरों में जरूर है लेकिन हम में से कोई अकेला नहीं है 130 करोड देश्वास्यों की सामुईक शक्ति हर व्यक्ति के साथ है हर व्यक्ति का संबल है समय समय पर देश्वास्यों की इस सामुईक शक्ति की विराड़ता इसकी भव्यता और इसकी दिव्यता की अनुभूति करना आवशक है साथियों हमारे यहां माना जाता है कि जनता जनार्दन इस्वर का ही रूप होती है इसलिए जब देश इतनी बड़ी लड़ाई लड़ रहा हो तो ऐसी लड़ाई में बार बार जनता रुपी महाशक्ति का दिराड स्वरुप का साक्षात करते रहना चाहिए ये साक्षात कार हमें मनोबल देता है लक्ष देता है और उसकी प्राप्ति के लिए उर्जा भी देता है हमारा मार्क और अधिक स्पष्ठ करता है साथियों कोरोना महामरी से फैले अंदकार के बीच हमें निरंतर प्रकाश की और जाना है जो इस कोरोना संकट से सबसे ज़्यादा प्रभावित है हमारे गरीब भाई बहें उन्हें कोरोना संकट से पैदा हुई निरासा से आशा की तरफ ले जाना है इस कोरोना संकट से जो अंदकार और अनिश्चित्ता पैदा हुई है उसे समाप्त करके हमें उजाले और निश्चित्ता की तरफ बढ़ना है इस अंदकार मैं कोरोना संकट को पराजित करने के लिए हमें प्रकास के तेज को चारों दिशाओं में फैलाना है और इसलिए इस संडे पांच एप्रिल को हम सब को मिलकर कोरोना के संकट के अंदकार को चुनोती देनी है उसे प्रकास की ताकत का परिचे कराना है इस पांच एप्रिल को हमें एक सो तीस करोड देश्वासियों की महा शक्ति का जागरन करना है एक सो तीस करोड देश्वासियों के महा संकल्प को नई उचाईयों पर ले जाना है पांच एप्रिल रभिवार को रात नव बजे मैं आप सब के नव मिनिट चाहता हूं ध्यान से सुनिएगा पांच एप्रिल को रभिवार को रात नव बजे गर की सभी लाइटे बंद करके घर के दरवाजे पर या बालकनी में खड़े रहकर नव मिनिट के लिए मुम्बती दिया टॉर्च या मुबाइल की फ्लेश लाइट जलाएं मैं फिर कहूंगा मुम्बती दिया टॉर्च या मुबाइल की फ्लेश लाइट पांच एप्रिल को रात को नव बजे नव मिनिट तक जरूर जलाएं और उस समय यदि घर की सभी लाइटे बंद करेंगे चारों तरब जब हर व्यक्ति एक एक दिया जलाएगा तब प्रकास की उस महाशक्ति का एसास होगा जिसमें एक ही मकसद से हम सब लड़ रहे हैं ये उजागर होगा उस प्रकास में उस रोशनी में उस उजाले में हम अपने मन में ये संकल्प करें कि हम अकेले नहीं है हम अकेले नहीं है कोई भी अकेला नहीं है 130 करोर देशवासी एकी संकल्प के साथ कृत संकल्प है साथियों मेरी एक और प्रातना है इस आयोजन के समय किसी को भी कहीं पर भी इखठा नहीं होना है रास्तों में गलियों में या महलों में नहीं जाना है अपने घर के दरवाजे बालकनी से ही इसे कर रहा है सोशल डिस्टंसिंग सोशल डिस्टंसिंग की लक्षवन देखा को कभी भी लांगना नहीं है सोशल डिस्टंसिंग को किसी भी हालत में तोड़ना नहीं है कोरोना की चेन तोड़ने का यही रामबान इलाज है इसलिए पाँच एप्रिल रभीबार को रात नव बजे कुछ पल अकेले बैटकर माँ भारती का स्मरण कीजिए 130 करोर देशवाचियों के चहरों की कलपना कीजिए 130 करोर देशवाचियों की सामुईक्ता इस महासक्ति का एसास कीजिए यह हमें संकट की इस घड़ी से लड़ने की ताकत देगा और जीतने का आत्म विश्वाच भी हमारी यहां कहा गया है उत्साहो बलवान आरिया न अस्ति उत्साह परंबलम स उत्साहस्य लोकेशू न किंचित अपी दुल्लभम यानि हमारे उत्साह हमारी स्पिरीड से बढ़कर के दुनिया में कोई फोर्स नहीं होता है दुनिया में ऐसा कुछ भी नहीं है जो हम इस ताकत से हासिर न कर पाएं आईए साथ आकर साथ मिलकर कुरोना को हराएं भारत को विजई बनाएं बहुत बहुत धन्यवाद